वास्तव में वह सब दुख देने का कारण बनते हैं समय पाकर। इनसे कुछ भी शांति तो होती ही नहीं। ये वार्तालाप श्री रामचंद्र जी महाराज गुरु वशिष्ठ से कर रहे हैं, ये ज्ञान प्राप्त करने के बाद। इसलिए हे मुनीश्वर, मुझे इनकी कताई कुछ भी इच्छा नहीं है। अभी बाल रूप में है। ये सब कुछ जो सुख विषय आभास होता है, मुझे इनकी इच्छा नहीं है। निस्संदेह आपसे इनको सुन करके केवल यही मुझे तो समझ आया, धन दौलत, सगे संबंधी, पदार्थ, यद्यपि यह देखने मात्र में सुंदर लगते हैं, भासते हैं, वास्तव में इनमें सुख नहीं है, यह स्थिर नहीं रहते। मैं अपनी आयु में कैसे आस्था करूं? हे मुनीश्वर, बड़े समुद्र, बड़े समुद्र, सुमेरु पर्वत, राक्षस, दैत्य, देवता, सिद्ध, गंधर्व, पृथ्वी, अग्नि, पवन, यम, कुबेर, वरुण, इंद्र, ध्रुव, चंद्रमा और बड़े ईश्वर जगत के कर्ता ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र, काल, जो सबको भक्षण करता है, ये सब नष्ट हो जावेंगे। तो हमारी गिनती कौन करे? ये सब इतने महान। मैं किसका आश्रय लूं? ये कितना ऊंचा प्रश्न कर दिया। ये तो सब नष्ट हो जावेंगे।
हे गुरुवर, मैं किसका आश्रय करूं? यह सब जगत भ्रम मात्र है, अज्ञानी की इसमें आस्था होती है, हमारी नहीं, मेरी इसमें आस्था नहीं, क्योंकि जगत भ्रम से उत्पन्न हुआ है। मैं इतना जानता हूं कि संसार में जीव को इतना दुख अहंकार ने दिया है और किसी ने नहीं दिया। जीव को सबसे दुख अहंकार ने दिया है। हे मुनीश्वर, यह जीव अपने परम शत्रु अहंकार से भटकता फिरता है, यह भटकना समाप्त कैसे होगी? गुरुदेव, भ्रम भूल में भटकते उदय हुए जब भाग, मिला अचानक गुरु मुझे लगी लगन की जाग। उस राम के साथ लगन गुरु लगाता है जो भटकना समाप्त होती है, सत का ज्ञान प्राप्त करके सत लोक को प्राप्त करता है, जहां वह सदैव रहने वाला है। अब हमारे गुरुदेव हमें क्या मार्ग देते हैं ये कल को लेंगे। हे गुरुदेव, आपको बार बार नमस्कार, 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 नमस्कार। सर्वेश।